अश्रोग्यान योट्यूब चैनल आपका एक बार फिर से हरदिक स्वागत करता है दोस्तों अगर आप घर बैठे कुछ ऐसे सरल उपाय टोटके जानना चाहते हैं जिनका परियोकर आप जीवन में आने वाली समस्या को हमेशा के लिए दूर करना चाहते हैं तो दोस्तों आज की ये वीडियो सिर्फ हम आपके लिए लेकर आए हैं ये वीडियो किसी भी गर्ल फ्रेंड या बॉइफ्रेंड के लिए बिल्कुल भी नहीं है ये वीडियो सिर्फ उन महिलाओं के लिए हैं जो अपने पती से दुखी हैं क्योंकि आज जो वश्यकन टोटका हम आपके लेकर आए हैं, बहुती अच्छोफ टोटका है, एक बार करने मातर से ही आप अपनी पती को अपनी मुठी में कर शकती हैं, दोस्तो आपको क्या करना होगा, इसके लिए आपको एक हारी मिरच की अवश्यकता होगी, एक हारी तूटी फूटी ना हो, दोस्तो आपको फ्रेश एक हारी मिरच लेनी होगी, और इस टोटके का परियोग आपको आज रात को करना होगा, आज रात को आप एकांध स्थान पर बैठ जाएं, जब आपके पती सो रहे हो, अपने सामने आपको हारी मिरच को रखना होगा, और सिंदूर की मदद से आपको अपने पती का नाम लिखना होगा, और एक साइड में आपको अपने पती की बर्थ डेट लिखनी होगी, दोस्तो उसे पती के उपर से साथ बार उतारते हुए, ओम, कलीम, मम, वश्यम, मम, स्वाह, मंत्र का 21 बार जाप करना होगा, और उसके ब पहले आपको इस मीरच को ले जाकर एक लाग धागे की मदद से नियम के वरिक्ष पर बांद आना है, पीछे मुड़कर नहीं देखना, वापिस घर लोटाना है, अगर आप घर बैठे जानना चाहते हैं, कुछ ऐसे असान और सरलवशी करनों पाए टोटके, जिनका परियो को अपने मुठी में कर सकें, तो दोस्तो आप हमारी इस वीडियो में हमारे साथ बने रहिएगा, और दोस्तो अगर अभी तक यूट्यूब चैनल को सबस्क्राइब नहीं किया, सबस्क्राइब कर लें, बैल आइकन प्रैस कर लें, ताकि आने वाली वीडियो की नोटिफक कि आपके जीवन के समस्याँ को दूर करना, किसी भी गलत भावना से हम कुछ ऐसे उपाये टोटके नहीं लेकर आते, जिन से आपको या आपके परिवार को किसी भी तरह का कोई भी नुकसान पहुंचे, वीडियो में हमारे साथ अंतक बने रहने के लिए दोस्तो आपका ब के लिए आम तो को भावना